सो स्टूडेंट्स, अब जो टॉपिक है आपका वो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का। दो नंबर का हर बार हर सेशन में एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। टॉपिक है आपका rule to obtain image formation. Rules to obtain, obtain image formation by, image formation by, पहले हम पढ़ेंगे concave, concave mirror का, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे कॉन्वेक्स mirror का। मतलब क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, इमेज फॉर्मेशन आपको बनानी देते हैं, ठीक है ना। आपको बता देंगे कि concave mirror के आगे ऑब्जेक्ट कहाँ रखी है, ठीक है ना, तो इमेज उसकी कहाँ बनेगी। दो नंबर में हर बार पूछा जाता है, ध्यान से समझना है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इमेज बनाने के तीन रूल पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहला रूल है, सबसे पहला हमें किसके बारे में पढ़ेंगे, concave के बारे में। तो हमें क्या करना है, concave mirror, concave mirror लेना। concave mirror कैसे बनाना है याद रखना, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट बिल्कुल एक लाइन में होना चाहिए आपका, ठीक है। और ये वाला क्या होना चाहिए आपका, बेंट इन, ठीक है। और इसके बाहर ये क्या है आपका, पॉलिश एरिया, ठीक है ना। पेन से आपको बनाना किससे, कंपास की हेल्प से। यहाँ पे रखोगे, ठीक है ना। ज़्यादा आपको क्या है, इस mirror को ज़्यादा स्फेयर भी नहीं बनाना, इस तरीके से भी नहीं बनाना है, ठीक है ना। आपको क्या करना है कि थोड़ा सा बेंट इन करना है और कंपास से जहाँ पे रखोगे, ठीक है ना, इस तरीके से बनाओगे तो ये जो पॉइंट होगा आपका उसको हम क्या कहेंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर। या फिर आप क्या करोगे, इसको स्फेयर कंसीडर कर लो, इसके बीच का जो पॉइंट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है आपका, यहाँ से लेके यहाँ तक का, इसके बीच का पॉइंट है उसको हम क्या बोलेंगे, पोल, ठीक है। लास्ट में हमने लास्ट टॉपिक में यही पढ़ा था कि सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, बीच का पॉइंट, और पोल क्या होता है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस। और सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल से जो लाइन पास होती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। इस लाइन को हम क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। यह है आपकी प्रिंसिपल एक्सिस। और पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर तक की डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है ना, रेडियस ऑफ कर्वेचर। हमने प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर ली। पहला रूल है, मान लो आपके पास कोई एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखी है, इस ऑब्जेक्ट को क्या बोलूँगा, एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट, ठीक है। जब भी आपको इमेज बनानी है तो उससे आपको क्या कंसीडर करनी है, दो रे लेके जानी है, ठीक है ना।
अब तीन रूल बताऊंगा, तीनों में से कोई ना कोई दो रूल आपको लगाने हैं, ठीक है। तो पहला रूल क्या है, जब रे ऑफ लाइट आपकी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आएगी, जब ray of light parallel to principal axis आएगी, ठीक है, ये किसके पैरेलल है, प्रिंसिपल एक्सिस की, तो टकराने के बाद, रिफ्लेक्ट होने के बाद किस में से पास होगी, फोकस में से। फोकस कैसे बनाओगे, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये पोल, इसके बिल्कुल बीच का जो पॉइंट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, फोकस। ये बीच का पॉइंट है, इसको हम बोलेंगे फोकस, ठीक है। टकराने के बाद किस में से पास होगी, फोकस में से, ठीक है, इस तरीके से आ जाएगी। पहला रूल, हर एक इमेज फॉर्मेशन में ये रे तो आपको लेनी ही लेनी है, ठीक है ना। एक रे तो आपको ये कंसीडर करके ही चलनी है कि एक रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, और जो रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी वो टकराने के बाद किस में से पास हो जाएगी, फोकस में से, ठीक है। एक नंबर में क्वेश्चन कैसे पूछ सकता, वैसे भी पूछ सकता आपको, एक आपको क्या दिया, एक मिरर दे दिया, ठीक है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये फोकस और ये पोल, ठीक है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना दी और इसने सिर्फ इतना इतना ड्रॉ कर दिया। अब कहेगा कि रिफ्लेक्ट होने के बाद कहाँ जाएगी रे, अब ये आपको देखना है, देखो ये वाली रे और ये वाली रे क्या है, एक दूसरे के पैरेलल, तो जो पैरेलल रे आएगी वो टकराने के बाद किस में से पास होगी, फोकस में से, पहला रूल है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर, आपको इस तरीके से बनाना है। या फिर आपसे क्या पूछ सकता है, एक आपको मिरर बना दिया, ठीक है, ये क्या होगा, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर, फोकस और ये पोल, ठीक है। यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखी है या यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं रखी, ठीक है। उसने क्या बनाया कि यहाँ से एक रे ड्रॉ कर दी, ठीक है ना। अब रो रे इसने इस तरीके से ड्रॉ किया, अब ये रे ये ड्रॉ जब फोकस में से कोई रे पास होती है तो वो कहाँ कैसे हो जाती है, parallel to the principal axis, ठीक है ना, जो हम नेक्स्ट रूल में पढ़ेंगे। तो पहला रूल हमें क्या याद रखना है, पहला रूल याद रखना है जब भी कोई ray of light parallel to principal axis आएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस जितनी भी आएंगी वो किस में से पास हो जाएंगी, फोकस में से। हो सकता है वो आपकी रे ऑफ लाइट कौन क्यों, हो सकता है वो आपकी रे ऑफ लाइट नीचे से भी आए। अब देखो ये रे ऑफ लाइट क्या है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, तो टकराने के बाद किस में से पास हो जाएगी, फोकस में से, इस तरीके से चली जाएगी, ठीक है ना। तो सारी पैरेलल जो रे ऑफ लाइट होंगी वो टकराने के बाद फोकस में से पास होंगी, ठीक है। बार बार रिपीट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इन्हीं जब ये तीनों रूल आपको याद होंगे तभी आपसे इमेज फॉर्मेशन बनेगी, ठीक है। सेकंड रूल क्या है आपका, फिर से मैं बनाता हूँ एक आपके पास, ये क्या है, कॉनकेव, कॉनकेव मिरर, ठीक है। इसके बीच का पॉइंट क्या कहेंगे, pole. Pole is the middle point of a reflecting surface, और इसको क्या है, स्फेरिकल, स्फेयर ड्रॉ करना है, कंसीडर करना है, और इसके बीच का जो पॉइंट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे सेंटर ऑफ कर्वेचर। या फिर आप कंपास से जब बनाओगे इसको, ठीक है ना, तो जहाँ पे पॉइंट किया है उसको सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है।
उसके बाद ये क्या है आपकी प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल से पास होती है। ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये पोल, सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बिल्कुल मिड पॉइंट, उसको हम क्या कहेंगे, फोकस। ठीक है, बिल्कुल बीच में लेना है तभी आपकी इमेज फॉर्मेशन सही बनेगी, अदरवाइज आपकी गलत हो जाएंगी। ठीक है, तो प्रिंसिपल फोकस का लेना है बिल्कुल बीच में। उसके बाद सेकंड रूल क्या है, अगर कोई रे ऑफ लाइट, ठीक है, रे ऑफ लाइट फोकस से पास होती है, ठीक है, अगर कोई रे ऑफ लाइट फोकस से पास होती है तो टकराने के बाद कहाँ चली जाएगी वो, parallel to principal, parallel to principal axis हो जाएगी। जैसे कोई रे ऑफ लाइट क्या आ रही है, इस तरीके से फोकस में से पास हो गई, टकराने के बाद कहाँ जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है, सेकंड रूल, अगर कोई रे ऑफ लाइट फोकस में से पास हो रही है, फोकस में से इंसिडेंट करा रहे हैं और हमने concave mirror पे इंसिडेंट कराई, तो टकराने के बाद कैसी हो जाएगी, parallel to the principal axis. ठीक है, इन तीनों रूल में से एक और रूल है, तीनों रूल में से एक नंबर से ऐसे भी पूछते हैं। अब मैंने उसने क्या किया, सिर्फ इतना ड्रॉ किया, ठीक है, वो कहेगा कि टकराने के बाद कहाँ जाएगी रे ऑफ लाइट, तो टक देखो फोकस में से आप, आपको क्या देखना है कि रे ऑफ लाइट फोकस में से पास हो रखी है। अब फोकस में से पास हो रखी है तो क्या हो जाएगा, parallel to the principal axis, principal axis की पैरेलल हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट आपका थर्ड रूल है कि ये फिर से मैंने क्या बनाया, concave mirror. ठीक है, इसके बीच का पॉइंट क्या होगा, इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के बीच का पॉइंट क्या होगा, उसको हम बोलेंगे पोल। ठीक है, ये पोल हो गया। इसका जो सेंटर पॉइंट, ठीक है, स्फेरिकल का जो सेंटर है ये है आपका, ठीक है, ये क्या है, centre of a curvature, centre of a curvature. ठीक है, centre of curvature, centre of curvature और पोल के बीच का पॉइंट को क्या कहेंगे, फोकस। ठीक है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट रूल है। अगर कोई ray of light centre of curvature से पास होती है, ठीक है, अगर कोई ray of light centre of curvature से पास होगी, मान लो ये ray of light centre of curvature में से आई, ठीक है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास होने के बाद कहाँ जाएगी, वापस उसी रास्ते से जिस रास्ते से आई है। ठीक है, यहाँ से इस तरीके से आई, टकराने के बाद क्या होगी, वापस इसी तरीके से चली जाएगी। क्योंकि स्फेयर में क्यों होता है, क्योंकि ये जो इंसिडेंट होती है, ये रे इंसिडेंट होती है, ठीक है, वो 90 डिग्री से इंसिडेंट होती है, ठीक है ना, 90 स्फेयर में 90 डिग्री से इंसिडेंट होगी और वापस कहाँ चली जाएगी, वो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से। ठीक है, अगर कोई ray of light centre of curvature में से पास होकर टकराई, टकराने के बाद वापस कहाँ से जाएगी, सेंटर ऑफ कर्वेचर में से ही। ठीक है, तो हमने तीन रूल पढ़े हैं। पहला, तीनों, तीनों रूल में से दो रूल हमें यूज करने हैं। ठीक है, तो पहला रूल क्या है? पहला रूल है, अगर कोई रे ऑफ लाइट किसी ऑब्जेक्ट से पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आती है तो टकराने के बाद किसमें से पास हो जाएगी? फोकस में से, ठीक है। आपसे इस तरीके से भी पूछ लेगा कि बताओ टकराने के बाद कहाँ जाएगी, तो आपको देखना है कि ये पैरेलल है तो पैरेलल जब रे ऑफ लाइट आती है तो किसमें से पास हो जाती है? फोकस में से पास हो जाती है, ठीक है। दूसरा रूल क्या है, अगर कोई रे ऑफ लाइट फोकस में से पास होती है तो कहाँ जाएगी? पैरेलल टू द प्रिंसिपल। इस तरीके से पूछ लेगा। इंसिडेंट करा दी, अब कहेगा कि ड्रॉ करो light, ray of light draw करो, कहाँ जाएगी टकराने के बाद? टकराने के बाद कहाँ जाएगी? पैरेलल हो जाएगी, ठीक है ना, parallel to the principal axis. और जब कोई ray of light centre of curvature में से पास होगी और टकराने के बाद वापस सेंटर ऑफ कर्वेचर में से ही चली जाएगी, ठीक है। एक और आपसे पूछा जाता है, ठीक है, कि पोल में अगर कोई पोल्स में पोल पे टकराई तो कहाँ जाएगी? तो पोल से, इसी तरीके जिस एंगल से टकराई उसी एंगल से आपकी रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये रूल वैसे यूज़ नहीं होना है, वैसे पूछ लेते हैं बहुत बार एक नंबर में, ठीक है। तो तीन रूल आपको याद करने हैं। अब आएगा image formation by the concave mirror. अब तीनों रूल में से दो रूल हमें लगाने हैं। तो इमेज फॉर्मेशन नेक्स्ट टॉपिक है आपका, image formation by concave mirror, ठीक है। अब जो मेन है इमेज कैसे बनाते हैं, ठीक है, और कैसी बनती है, उनका नेचर हमें याद रखना है, ठीक है, हमें वो याद होनी चाहिए सारे टिप्स पे, तभी आप इमेज बना सकते हो, तभी आप दो नंबर का जो क्वेश्चन आएगा उसको सोल्व कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही आसान है, ध्यान से समझना है, ठीक है। तो आपका नेक्स्ट टॉपिक है image formation, image formation, formation by concave, concave mirror, ठीक है। तीन रोल हमने पढ़े हैं concave mirror की इमेज बनाने की, ठीक है ना। तो सबसे पहला व्हेन ऑब्जेक्ट, मान लो क्या होगा, when object placed, placed at infinite, infinite, ठीक है। ऑब्जेक्ट कहाँ रखी है? इनफाइनाइट पे। When object placed at infinite, infinite, मान लो आपके पास एक concave mirror है, ठीक है। अच्छा, जब भी बनाओ आप इसमें बीच का पॉइंट, इसके जो बीच रिफ्लेक्टिंग सरफेस है इसके बीच का पॉइंट क्या होगा? बीच का पॉइंट होगा ये वाला पोल, ठीक है। स्फीयर ड्रॉ करोगे या फिर कंपास से जब बनाओगे तो इसके यहाँ पे जो बीच का पॉइंट होगा वो क्या होगा? सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल से लाइन पास होती है उसको हम क्या बोलते हैं?
प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच का पॉइंट क्या होगा, फोकस, ठीक है। देखो रिफ्लेक्टिंग सरफेस का बीच का पॉइंट पोल और इस स्फेयर के बीच का पॉइंट सेंटर ऑफ कर्वेचर, इन दोनों के मिडल पॉइंट को फोकस, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखी है, इनफाइनाइट पे, ठीक है। तो ऐसा कंसिडर किया जाता है कि इनफाइनाइट से रे ऑफ लाइट कैसी आती है, पैरेलल आती है, ठीक है। इनफाइनाइट से रे ऑफ लाइट कैसी आएंगी, पैरेलल। तो ऑब्जेक्ट वो यहाँ पे नहीं रखी, यहाँ पे नहीं रखी, कहाँ रखी है, इनफाइनाइट पे। तो इनफाइनाइट से कैसी आएंगी, पैरेलल रे ऑफ लाइट आएंगी, ठीक है। एक रे मैंने ये कंसिडर कर ली पैरेलल, इस तरीके से आ रही है, ठीक है। एक नीचे से यहाँ भी आ रही है पैरेलल, यहाँ भी पैरेलल, बहुत सारी पैरेलल रे ऑफ लाइट आ रही है, ठीक है। या फिर आप सिर्फ दो ही कंसीडर कर सकते हो, ठीक है ना। मैंने बताया ना इमेज जब बनानी है तो दो रे कंसीडर करनी है, इस केस में आप दो से ज़्यादा भी कर सकते हो। चलो दो ही कर लेते हैं, ठीक है। तो मान लो ये, अब देखो पहली रे क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, पहला रूल यूज करना है। प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जब रे ऑफ लाइट आती है टकराने के बाद किसमें से पास होंगी, फोकस में से, ठीक है। इस तरीके से आ गई। अब ये भी रे क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, तो क्या होगा, ये भी किस में से पास हो जाएगी, फोकस में से पास हो जाएगी, ठीक है। तो इमेज कहाँ बनेगी, एट एफ। तो नेचर ऑफ इमेज क्या होगा इसमें, नेचर ऑफ इमेज, इमेज का नेचर कैसा है बताओ। देखो पॉइंट साइज की पहली तो कैसी बन रही है, पॉइंट साइज की, ठीक है, पॉइंट साइज की इमेज बन रही है। दूसरा क्या बन रहा है आपका, रियल इमेज, ठीक है, रियल बन रही है, क्योंकि इसलिए देखो दे-, दो रे टकराने के बाद एक्चुअल में कट हो गई तो उसको क्या बोलेंगे, रियल इमेज, ठीक है। और रियल इमेज के साथ हमेशा कैसा आएगा, इन्वर्टेड, ठीक है, रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। जब रियल इमेज बनेगी तो वो कैसी बनेगी आपकी, रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। और कहाँ बन रही है, एट एफ, थर्ड आपको लिखना है एट एफ, फोकस पे, ठीक है। सेकंड है आपका, आपसे पूछेगा, इसमें कैसे पूछ सकता है, वो ऐसे पूछ सकता है कि फोकस पे एक concave mirror फोकस पे इमेज कब बनाता है, जब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे रखी हो तो इमेज कहाँ बनेगी, फोकस पे। ये तो हमने पहले भी पढ़ा था जब हमने concave mirror के बारे में पढ़ा कि concave mirror को हम क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग mirror बोलते हैं। क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो रे ऑफ लाइट को एक पॉइंट पे मिला देता है, ठीक है, इसलिए उसको क्या बोलेंगे, कन्वर्जिंग mirror, ठीक है। उसके बाद सेकंड है when object, when object placed beyond बियॉन्ड सी, सी से परे रखा हो, ठीक है ना। अब नेक्स्ट आपका क्या है, यहाँ पे हमें एक लेंस, एक मिरर बनाना है, ठीक है। ये क्या है, मैंने इसको पॉलिश कर दिया। इसके बीच का पॉइंट, रिफ्लेक्टिंग सरफेस के बीच का पॉइंट को क्या कहेंगे, पोल कहेंगे, ठीक है। इस स्फेयर के बीच के पॉइंट को हम क्या कहेंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर कहेंगे, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर यहाँ पे। और सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल से जो लाइन पास होती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस। और सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच का पॉइंट को क्या बोलेंगे, फोकस, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि when object placed beyond C, C से परे रखी हुई है, ठीक है। मान लो सी से परे यहाँ पे रखी हुई है, यहाँ पे सी से दूसरी लेफ्ट साइड में। अब याद रखना जब भी इमेज बनाओगे तो हमेशा लेफ्ट साइड में रखनी है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट हमेशा मिरर के लेफ्ट साइड में रखनी है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट आपकी रखी हुई है, ये लो मैंने ऑब्जेक्ट बना दी, ठीक है। अब देखो मैंने क्या कहा था कि इमेज जब भी बनाओ दो रे कंसीडर करनी है। पहला रूल तो सभी में लगाना है। पहला रूल क्या था कि जब रे ऑफ लाइट पैरेलल आएंगी तो टकराने के बाद किस में से पास होंगी, फोकस में से। पहला रूल क्या है, जब रे ऑफ लाइट एक तो पैरेलल लेके जानी है, ठीक है, इस तरीके से डायरेक्शन भी ज़रूर बनानी है। यहाँ पे डायरेक्शन जैसे मैंने बना रखी है, तो जब पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस होगी तो किस में से पास हो जाएगी, फोकस में से, ठीक है, फोकस। अब क्या करना है, स्केल से आपको, स्केल से, स्केल से आपको ये वाला पॉइंट, ठीक है, और ये वाला पॉइंट मिलाना है, ठीक है ना, और इसको ड्रॉ कर देना है इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद दूसरा रूल क्या था, जब फोकस में से पास होगी तो क्या हो जाएगी, parallel to the principal, parallel to the principal axis. अब सेकंड रूल क्या है, फोकस में से पास करानी है, दूसरा रूल लगाना है। जब फोकस में से पास होगी, ठीक है, तो क्या हो जाएगी, parallel to the principal axis, principal axis की पैरेलल। अब देखो, अब ये रे, ये टकराने के बाद ये इस तरीके से आई, ये टकराने के बाद क्या हो जाएगी, इस तरीके से। कहाँ मीट कर रही हैं, यहाँ पे, जहाँ भी आपकी दो रे मीट करेंगी एक्चुअली या अपीयर टू मीट, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे कि यहाँ पे आपकी इमेज बन रही है, ठीक है। देखो पहले हेड पार्ट ऊपर था, यहाँ से रे ऑफ लाइट निकल रही है, अब यहाँ पे मिल गई तो इसका हेड पार्ट क्या है, नीचे की तरफ, ठीक है। तो हमें कौन सा रूल यूज किया है, फर्स्ट और सेकंड, ठीक है। फर्स्ट ज़्यादातर, ज़्यादातर केस में फर्स्ट और सेकंड यूज करेंगे। दो केस ऐसे हैं जिनमें हम फर्स्ट और थर्ड यूज करेंगे। फर्स्ट तो सभी में यूज करना है। फर्स्ट कौन सा, एक तो रे, दो रे लेके जानी है ना, पहली रे तो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस लेके ही जानी है, ठीक है।
दूसरा क्या था, जब फोकस में से पास होगी तो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगी। नेचर कैसा है इसका, कैसी इमेज बनी है, ठीक है। पहले तो हमें देखना है कहाँ बनी है, between F and C, between F and C, F और सी के बीच में बनी है, ठीक है ना। देखो ये एफ है, ये सी है, इसके बीच में बनी है। दूसरा है साइज कैसा है, ठीक है। तो पहले साइज बड़ा था, अब क्या है, छोटा, तो डिमिनिश्ड साइज, डिमिनिश्ड मतलब छोटा, डिमिनिश्ड, ठीक है, या स्मॉल साइज, डिमिनिश्ड साइज, या इसको हम क्या बोलते हैं, स्मॉल साइज। उसके बाद है कैसी है ये, रियल है या वर्चुअल है। हमने दो तरीके की पढ़ी थी, रियल और वर्चुअल इमेज। रियल इमेज कौन सी होती है, जब दो रे ऑफ लाइट एक्चुअली मिल जाए, एक्चुअली में मीट हो जाए, असलियत में मीट हो जाएंगी। अब देखो ये टकराने के बाद फोकस में से पास हुई, ये फोकस में से जब पास हुई तो पैरेलल हो गई, दोनों असलियत में कट हो गई। रियल में कट हो गई तो ये कौन सी इमेज बनाएगी, रियल इमेज, ठीक है, रियल इमेज। और कैसी है, इन्वर्टेड। देखो पहले तो ऑब्जेक्ट हमने इस तरीके से, इसका हेड पार्ट ऊपर था, अब नीचे मिली है तो इसका हेड पार्ट नीचे हो गया, मतलब कैसी बनाई है, इन्वर्टेड, रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है, उल्टी। याद रखना रियल के साथ हमेशा इन्वर्टेड आएगा, वर्चुअल के साथ हमेशा इरेक्ट आएगा, ठीक है। रियल एंड इन्वर्टेड बनी है, एफ और सी के बीच में बनी है, ठीक है। तो नेचर ऑफ इमेज क्या हो जाएगा, अब आपसे पूछा क्या जाएगा कि इमेज फॉर्मेशन बताओ, नेचर ऑफ इमेज बताओ when object placed beyond C, ठीक है। या फिर आपसे पूछ लेंगे कि डिमिनिश्ड साइज या स्मॉल साइज की ऑब्जेक्ट concave mirror कब बनाता है, कब बनाता है, when object place beyond C, C से परे जब कोई ऑब्जेक्ट रख देंगे तो वो कैसी बनाएगा, डिमिनिश्ड साइज। या फिर ऐसे भी पूछ सकता है एफ और सी के बीच में concave mirror कब बनाता है इमेज, इमेज कब बनती है एफ और सी के बीच में, एफ और सी के बीच में कब बनती है, जब ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी हो, ठीक है। इसलिए कह रहा हूँ ये सारी चीज़ें जो नेचर ऑफ इमेज है ना, और ये कहाँ पे ऑब्जेक्ट रखी है तो कैसा नेचर, सभी आपको मुजबानी याद होनी चाहिए, टिप्स पे होना चाहिए, तभी आप दो नंबर के ये सोल्व कर सकते हो इमेज फॉर्मेशन, ठीक है। अभी तक दो पढ़े, इनफाइनाइट से रे ऑफ लाइट जब आएंगी तो कहाँ मिलेंगी, फोकस पे मिलेंगी, पॉइंट साइज की इमेज बनाएगी, ठीक है। अगर सी से परे कोई ऑब्जेक्ट रखी है, बियॉन्ड सी रखी है तो कहाँ मिलेंगी वो, सी और एफ के बीच में, ठीक है। अब मैं कैसे करता जाऊंगा, अब सी से परे रखी है, ठीक है, फिर एफ पे लाऊंगा, फिर एफ और सी के बीच में लाऊंगा, फिर एफ पे, ठीक है, सॉरी सी पे, फिर एफ और सी के बीच में, फिर एफ और एफ और पी के बीच में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है, अब बियॉन्ड सी था, अब कहाँ पे रखी है आपके object, at the centre of a curvature, ठीक है, सेंटर ऑफ ए कर्वेचर।
नेक्स्ट केस है आपका when object placed, object placed at centre of a curvature, ठीक है, when object placed at C, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया एट सी, ये पोल है, यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है, और इससे जो लाइन पास होती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस। सी और पी के बीच का पॉइंट है उसको हम क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल फोकस, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखिए सी पे, तो आपको क्या करना है, सी पे एक ऑब्जेक्ट रख देनी है, ठीक है, इस तरीके से। अब इस ऑब्जेक्ट को, अब इस ऑब्जेक्ट से दो रे लेके इमेज बनाने के लिए क्या कहा था, दो रे लेके जानी है। पहला रूल तो सभी में लगाना, पहला, पहला रूल क्या है कि पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आएगी एक रे, ठीक है, इस तरीके से स्केल से बनानी है आपको सारे डायग्राम ताकि सही बने। पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आएगी, ठीक है, और ज-, जो ray of light parallel to principal axis होती है, टकराने के बाद किस में से पास होती है, फोकस में से। ये वाला पॉइंट मिलाओगे और फोकस वाला पॉइंट मिलाओगे, ठीक है, तो लाइन ड्रॉ कर देना यहाँ से, ठीक है, ये लाइन आपको ड्रॉ कर दी। उसके बाद क्या है, दूसरा रूल क्या था कि फोकस में से जब पास होगी तो क्या हो जाएगी, पैरेलल टू फोकस में से जैसे ही पास होगी तो टकराने के बाद क्या हो जाएगी, parallel to the principal axis. तो यहाँ से ये हेड पार्ट से लेके जानी है, हमेशा याद रखना, यहाँ से नहीं लेके जाएगा हेड, इस पॉइंट से ये वाला पॉइंट मिलाओगे, फोकस वाला पॉइंट मिलाओगे, ठीक है। और यहाँ से क्या करना है आपको, एक लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है, ये लाइन आपने ड्रॉ कर दी। अब ये डायरेक्शन क्या है, इस तरीके से टकराने के बाद कहाँ जाएगी बताओ, रे ऑफ लाइट, जो रे ऑफ लाइट फोकस से पास होती है वो क्या हो जाती है, parallel to the principal axis, parallel to principal axis हो जाती है, ठीक है, यहाँ से। अब देखो ये रे ऑफ लाइट इस तरीके से चली गई, ये नीचे की तरफ आ गई, कहाँ कट कर रही है, इस पॉइंट पे, किसके नीचे है, सेंटर ऑफ कर्वेचर के नीचे, ठीक है। तो इसका नेचर कैसा हो जाएगा, ठीक है, नेचर कहाँ बन रही है, इमेज फॉर्म्ड एट सी, ठीक है, सी पे बनेगी, ठीक है ना, सी पे बनेगी पहला एट सी। दूसरा बताओ रियल है या वर्चुअल है, रियल है। देखो एक रे जो पैरेलल आई थी टकराने के बाद फोकस में से पास हुई, जो फोकस में से पास होगी वो टकराने के बाद कैसे चली जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। तो दोनों कहा यहाँ पे रियल में मीट कर रही है, रियल में कट कर रही है, तो कैसी बनेगी, रियल, ठीक है। और रियल के साथ कैसा आएगा, इन्वर्टेड, उल्टी। पहले हेड पार्ट ऊपर था, अब हेड पार्ट क्या है इसका, नीचे की तरफ, ठीक है। थर्ड है आपका साइज बताओ कैसा है, पहले साइज देखो यही, और अब भी साइज क्या है, सेम, तो सेम साइज की बनेगी, ठीक है, सेम साइज।
ठीक है, क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है कि एक concave mirror same size की इमेज कब बनाता है, ठीक है, सेम साइज और रियल इन्वर्टेड इमेज कब बनाता है, उसकी इमेज फॉर्मेशन बताओ। तो कब बनाता है, जब सी पे, जब कोई ऑब्जेक्ट को हम सी पे रख देंगे, ठीक है, तो कैसी बनेगी, सी पे ही बनेगी, रियल इन्वर्टेड बनेगी और सेम साइज की बनेगी, ठीक है। उसके बाद है आपका थर्ड, जब कोई ऑब्जेक्ट को हम सी और एफ के बीच में रख देते हैं, ठीक है, अब क्या है, एफ और सी के बीच में, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट आपकी रखी हुई है, an object placed between, between F and C, ठीक है, एफ एंड सी, ये आपका पोल पॉइंट, ठीक है, और यहाँ पे क्या होगा, इस तरीके से कंसीडर करोगे तो ये आपका हो जाएगा सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है, और सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल से जो लाइन पास होती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, इस लाइन को हम क्या बोलेंगे, principal axis, principal axis. C और पी के बीच की जो मिडल पॉइंट है उसको हम बोलेंगे फोकस, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखनी है, between F and C, F ये रहा, सी ये रहा, इसके बीच की बिल्कुल बीच में लेना, बीच में आपकी एक कोई ऑब्जेक्ट रखी हुई है, ठीक है। अब बताओ इमेज फॉर्मेशन कैसे होगी। देखो पहला रूल लगाना है, पहला रूल सभी में लगाना है कि एक ray of light parallel to principal focus आएगी और टकराने के बाद किसमें से पास हो जाएगी, स्ट्राइक होने के बाद फोकस में से, फोकस में से पास करनी है, ठीक है। दूसरा रूल क्या है, एक रे ऑफ लाइट यहाँ से हेड पार्ट से निकलेगी और फोकस में से पास होगी और पास होने के बाद टकराएगी और टकराने के बाद कहाँ जाएगी, parallel to the principal axis, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। अब कहाँ बन रही है इमेज, एक रे ये थी, एक रे आपकी ये है, दोनों कहाँ मीट कर रही हैं, जहाँ पे मीट करेंगी उसको हम क्या कहेंगे, इमेज, ठीक है। अब नेचर बताना है इसका। सबसे पहले इमेज कहाँ बन रही है, बियॉन्ड सी, सी से परे, ठीक है, बियॉन्ड सी, सी से परे बन रही है, ठीक है। दूसरा कैसा है, रियल है या वर्चुअल है, रियल है क्योंकि दोनों रे असलियत में कट कर रही हैं, तो मैं क्या लिखूंगा, रियल एंड इन्वर्टेड, उल्टी भी है। देखो पहले हेड पार्ट ऊपर था, अब इसका हेड पार्ट कहाँ है, नीचे की तरफ। थर्ड है आपका साइज के पहले इसके कंपैरिजन में छोटा है या बड़ा है, तो बड़ा है, तो इसको क्या कहूँगा, लार्ज साइज, ठीक है, लार्ज साइज।
Large size. Question कैसे पूछेगा? ऐसे पूछ सकता है कि लार्ज, इन लार्ज साइज की इमेज कब बनती है concave mirror की? तो कब बनती है? जब किसी ऑब्जेक्ट को हम एफ और सी के बीच में रख देते हैं, ठीक है। या फिर आपसे ऐसे पूछ लेगा एफ और सी के बीच में कोई ऑब्जेक्ट रखी है तो उसकी इमेज फॉर्मेशन बताओ, कहाँ बनेगी? बियॉन्ड सी बनेगी, रियल इन्वर्टेड बनेगी, लार्ज साइज की बनेगी। ये आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है, रे डायग्राम आपको बनाना पड़ेगा। उसके बाद है आपका फोर्थ थर्ड, उसके बाद है when object placed at F, अगर कोई ऑब्जेक्ट को हम एफ पे रख दें, ठीक है ना। अभी तक हमने क्या पढ़ा, इनफाइनाइट पे रखेंगे तो फोकस पे बनेगी, बियॉन्ड सी रखेंगे तो एफ और सी के बीच में बनेगी, सी पे रखेंगे तो कहाँ बनेगी, सी पे ही, और एफ और सी के बीच में रखेंगे तो बियॉन्ड सी बनेगी। When object placed at F, F पे जब कोई ऑब्जेक्ट रखी है, ठीक है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो कहाँ बनेगी? देखो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इस इन concave mirror में दो केस बड़े ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछे जाते हैं कि जब फोकस पे कोई ऑब्जेक्ट रख देते हैं, ठीक है ना, फोकस पे कोई ऑब्जेक्ट रख दी तो इमेज कहाँ बनेगी। अब देखो हमारा, हमें फिर से पहला रूल लगाना है। पहला, पहला रूल क्या है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आएगी एक रे, और टकराने के बाद किसमें से पास हो जाएगी, फोकस में से पास हो जाएगी, ठीक है। ये हमने कंसीडर की फोकस में से, फोकस में से, ठीक है। दूसरा रूल क्या है, दूसरा रूल है कि फोकस में से पास हो गया। वैसा तो है नहीं ना कि फोकस में से आप ऐसे पास करोगे तो टकराएगी नहीं इस मिरर से, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा आपको, थर्ड रूल, सेकंड रूल यहाँ पे नहीं लग सकता, तो क्या करना पड़ेगा, थर्ड रूल, ठीक है। अब यहाँ पे देखो थर्ड रूल कैसे लगाना है कि इसमें ये जो रे ऑफ लाइट है यहाँ से एक इस तरीके से स्ट्राइक करेगी इस मिरर से कि वो टकराने के बाद इस तरीके से टकराने के बाद पीछे किसमें से पास हो रही हो, सेंटर ऑफ कर्वेचर में से, ठीक है। देखो ये रे ऑफ लाइट दोबारा से बता रहा हूँ मैं, पहला रूल तो सभी में लगाना है। पहला रूल क्या है कि टकराने के बाद पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस जाएगी, टकराने के बाद किसमें से पास होगी, फोकस में से। दूसरा रूल इसमें लग नहीं सकता क्योंकि फोकस पे ही रखी है। तीसरा रूल क्या था, तीसरा रूल ये था कि कोई ऑब्जेक्ट अगर रखी है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास हुई तो वापस सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही जाएगी। तो यहाँ से रे ऑफ लाइट इस मिरर के इस तरीके से स्ट्राइक होगी कि टकराने के बाद वापस कहाँ से जा रही हो, सेंटर ऑफ कर्वेचर में से, ठीक है। अब बताओ मुझे, ये रे टकराने के बाद इस तरीके से आ रही है और ये टकराने के बाद इस तरीके से, दोनों क्या हैं, parallel, parallel ray of light, ठीक है। तो पैरेलल कहाँ मिलती हैं, इनफाइनाइट पे जाके, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि पैरेलल रे ऑफ लाइट जाके इनफाइनाइट पे मिलती हैं, ठीक है।
अब मैथ में तो ऐसा होता है कि पैरेलल रे ऑफ लाइट कहीं मिलती ही नहीं है, पर रे ऑफ लाइट मान लो हमारे पास क्या है कि एक स्टार है काफ़ी दूर, ठीक है, और उससे इनफाइनाइट डिस्टेंस पे। अब इनफाइनाइट डिस्टेंस से कैसी रे ऑफ लाइट आती हैं, सारी आपकी पैरेलल आएंगी, ठीक है। तो स्टार से जो रे ऑफ लाइट दिखेंगी वो हमें क्या दिखेंगी, एक पॉइंट पे, एक पॉइंट पे मिली हुई, ठीक है ना। तो रे ऑफ लाइट ऐसा माना जाता है कि इनफाइनाइट पे जाके मिलती है, ठीक है। मैथ वाला रूल आपको यहाँ पे नहीं लगाना कि कहीं मिलेंगे नहीं। तो नेचर क्या हो जाएगा इसका, पहला नेचर है कहाँ बन रही है, नेचर <clears throat> एट इनफाइनाइट, ठीक है, इनफाइनाइट, इनफाइनाइट। दूसरा कैसी बनेगी, इन लार्ज साइज की, ठीक है। अब ये मिलेंगी कहाँ, इनफाइनाइट पे जाके मिलेंगी, मतलब कहाँ मिलेंगी, इनफाइनाइट पे। तो कैसी बनाएगी, रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है, रियल एंड इन्वर्टेड। थर्ड है आपका कैसी बनेगी, स्मॉल साइज की बनेगी या बड़े साइज की बनेगी, ठीक है। तो देखो ये कहाँ जाके मिलेंगी, कहीं ना कहीं जाके मिलेंगी, तो इस प्रिंसिपल एक्सिस से डिस्टेंस क्या हो जाएगी, बहुत ज़्यादा बड़ी, तो इन लार्ज साइज, ठीक है, इन लार्ज साइज की बनेगी आपकी इमेज, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन क्या है कि इनफाइनाइट पे concave mirror इनफाइनाइट पे इमेज कब बनाता है, जब ऑब्जेक्ट को हम फोकस पे रख देंगे, ठीक है। जब ऑब्जेक्ट को हम फोकस पे रख देंगे तो इमेज कहाँ बनेगी, इनफाइनाइट पे बनेगी। कैसी बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड बनेगी, ठीक है, रियल इन्वर्टेड और इन लार्ज साइज की बनेगी, ठीक है ना। वीडियो पॉज करके जैसे आपने पहला, पहला इमेज फॉर्मेशन देखी कि इनफाइनाइट पे रखी है तो कहाँ बनेगी, फोकस पे, पहली देख ली, वीडियो पॉज करो उसको कॉपी में बना के देखो। दूसरी आपने इमेज फॉर्मेशन देखी कि भाई एक ऑब्जेक्ट सी पे रखी है, बियॉन्ड सी रखी है, सी से परे रखी है, कहाँ बनेगी, एफ और सी के बीच में, ठीक है। तो आप वीडियो जब आपने उस इमेज फॉर्मेशन को देख लोगे, वीडियो पॉज करके आपको क्या करना है, खुद कॉपी में वही ट्राई करना। फिर थर्ड आपको देखना है, थर्ड वीडियो पॉज करके कॉपी में ट्राई करना है, ठीक है। उसके बाद क्या है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये फोकस। अब when object placed between F and P, अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखी है, एफ और पी के बीच में, ये एफ है ये पी है, इनके बिल्कुल बीच में लेना है, ठीक है। यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखी है, ठीक है। अब बताओ पहला रूल तो क्या है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस जाएगी, ठीक है, इस तरीके से, और टकराने के बाद किस में से पास हो जाएगी, फोकस में से पास हो जाएगी। उसके बाद दूसरा रूल क्या है, दूसरा रूल है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब देखो यहाँ से क्या है, ऐसे तो है नहीं कि फोकस में से पास होगी तो टकराएगी कहाँ, कहीं भी नहीं। तो क्या है, क्योंकि इसका इंसिडेंट नहीं हो सकती ना। तो उसके बाद क्या है, हमें थर्ड रूल लगाना। थर्ड रूल क्या है कि सेंटर ऑफ ये यहाँ से इस तरीके से टकराएगी कि पीछे किस में से पास हो रही हो, सेंटर ऑफ कर्वेचर में से, यहाँ से इस तरीके से टकराएगी कि पीछे आपकी सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास हो रही हो, ठीक है। तो ये है आपकी रे ऑफ लाइट टकरा के इस तरीके से आ जाएगी, यहाँ से टकराई, ठीक है, और वापस क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर में से। मैं इसको बड़ा बना देता हूँ, ठीक है, शायद आप कंफ्यूज हो गए होंगे। देखो <clears throat> थोड़ा बड़ा बनाता हूँ, ये है आपके पास है concave mirror, ठीक है, concave mirror. इसके बीच का जो पॉइंट होगा उसको क्या बोलेंगे, पोल, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर, इसको क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस। और सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच के मिड पॉइंट को क्या बोलेंगे, फोकस। ऑब्जेक्ट कहाँ रखी है, एफ और पी के बीच में, ठीक है। पहला रूल क्या है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आएगी और टकराने के बाद फोकस में से पास हो जाएगी, ठीक है, इस तरीके से। दूसरा रूल, हमें फोकस में से जब पास करते हैं तो टक कहीं इंसिडेंट करेगी नहीं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, थर्ड रूल लगाना पड़ेगा। ये इस तरीके से स्ट्राइक करेगी कि आपके पीछे किसमें से स्ट्राइक होने के बाद किसमें से पास होनी चाहिए, सेंटर ऑफ कर्वेचर में से। तो क्या करना है आपको, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकल पॉइंट को मिलाना है, ठीक है, इस तरीके से। यहाँ से आप मिलाओगे, ये लाइन ड्रॉ करोगे आप, ठीक है ना, ये लाइन इस तरीके से, और ये वाला फिर क्या करोगे, अब ये बताओ, अब ये रे ऑफ लाइट यहाँ से एक्चुअल में क्या हुआ, यहाँ पे टकराई, ठीक है, टकराने के बाद क्या हो जाएगा, वापस सेंटर ऑफ कर्वेचर में से, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर में से जाएगी इस तरीके से। अब मुझे बताओ, ये देखो टाइम टू टाइम क्या हो रही है, रे ऑफ लाइट आपकी फैलती जा रही है। तो क्या ये रे ऑफ लाइट एक्चुअल में कहीं मीट करेंगी, नहीं करेंगी, क्योंकि ये क्या हो रही है, एक्सटेंडेड होती जा रही है। तो ये क्या होगा, इन ये रे ऑफ लाइट कहाँ मीट करेंगी, ये रे ऑफ लाइट पीछे मीट करेंगी, ठीक है। हमें कैसा फील होगा कि ये रे ऑफ लाइट आपकी बिहाइंड द mirror, mirror के पीछे मीट हो रही है, ठीक है ना, हम कंसिडर करेंगे, ठीक है ना, और इसलिए ये क्या बनाती है आपकी वर्चुअल इमेज, ठीक है। नेचर कैसा है इसका, सबसे पहले कहाँ बनती है, बिहाइंड द mirror, ठीक है, बिहाइंड द mirror. एक ऐसा केस है जिसमें इमेज कहाँ बनती है, बिहाइंड द mirror. अब बताओ रियल है या इन्वर्टेड है, असलियत में तो कट नहीं की क्योंकि ये फैलती जा रही है। हमें, हमने क्या किया, खुद से इनको कट कराया। जब हम खुद कंसिडर करके मीट कराए तो कैसी बनेगी, वर्चुअल इमेज, ठीक है, वर्चुअल, वर्चुअल इमेज, वर्चुअल, ठीक है, और कैसी बनेगी, इरेक्ट, वर्चुअल के साथ हमेशा इरेक्ट, इरेक्ट, और कैसी आएगी, इन लार्ज, ठीक है, इन लार्ज, बड़े साइज की। पहले ऑब्जेक्ट इस तरीके से थी, अब क्या है, बड़ी है, ठीक है। तो ये दो केस बड़े इंपॉर्टेंट है कि इनफाइनाइट पे, इनफाइनाइट पे इमेज कब बनाता है, concave mirror इनफाइनाइट पे इमेज कब बनाता है, जब फोकस पे रखी होती है ऑब्जेक्ट, ठीक है।
और वर्चुअल इरेक्ट कब बनाता है? जब एफ और पी के बीच में रखी होती है, ठीक है। एक ही केस ऐसा है, एक ही केस ऐसा है जिसमें concave mirror virtual erect image बनाता है, बाकी सभी में रियल इन्वर्टेड बनाएगा। हमेशा concave mirror, concave mirror हमेशा कैसी बनाएगा? रियल इन्वर्टेड, एक केस को छोड़ के। कौन से केस को? जब एफ और पी के बीच में ऑब्जेक्ट रखी है तो वो कहाँ बनेगी? बिहाइंड द मिरर। और कैसी बनेगी? इन लार्ज साइज की बनेगी, ठीक है। तो concave mirror हमेशा रियल इन्वर्टेड, एक केस को छोड़ के, ठीक है। कौन से? एफ और पी। एफ और पी के बीच में अगर ऑब्जेक्ट रखेंगे तो वो कैसी बनाएगी? वो आपका बनाएगा वर्चुअल इरेक्ट इन लार्ज, ठीक है। एक बार हम सभी रिमाइंड कर लेते हैं, ठीक है, जितने भी हमने रे डायग्राम पढ़े हैं, ठीक है। अब आपको ये सारे याद होने चाहिए, जब आप कॉपी में प्रैक्टिस करोगे तब आपको ये जाके याद होंगे, ठीक है। सबसे पहला हमें क्या पढ़ा, इनफाइनाइट से रे ऑफ लाइट आएंगी तो कहाँ बनेगी? फोकस पे, ठीक है। दूसरा क्या था, जब behind the behind beyond C, जब कोई ऑब्जेक्ट सी पे रखी है, ठीक है ना, सी पे रखी है, मतलब यहाँ पे सी है आपका, ये रहा सी और ये एफ है। जब कोई ऑब्जेक्ट, मान लो ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, ये ऑब्जेक्ट है, सी से परे रखी है, इसकी इमेज कहाँ बनेगी? एफ और सी के बीच में, ठीक है, एफ और सी के बीच में बनेगी। ये मान लो आपका हेड पार्ट है, ठीक है, इस तरीके से, तो इमेज कैसे बनेगी आपकी? इस तरीके से, पर बनेगी छोटी, सी और एफ के बीच में डिमिनिश्ड। अब जैसे ही मैं ऑब्जेक्ट को शिफ्ट करूंगा सी पे, तो ये क्या हो जाएगी? देखो मैं इसको राइट साइड शिफ्ट कर रहा हूँ, ये कैसे लेफ्ट साइड शिफ्ट हो जाएगी। अब यहाँ सी बियॉन्ड सी है, मैंने क्या किया, इसको लेफ्ट साइड सी पे शिफ्ट किया, ये वाली भी कहाँ शिफ्ट हो जाएगी आपकी? लेफ्ट साइड, ठीक है। कहाँ बनेगी? सी पे ही बनेगी। जब ऑब्जेक्ट सी पे रखी होती है तो इमेज कहाँ बनती है? सी पे, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ पे लेके आऊँगा। अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखी है? सी और एफ के बीच में, इमेज कहाँ शिफ्ट हो जाएगी? राइट साइड में। कैसी बनेगी? इनलार्ज, हमने इमेज फॉर्मेशन में पढ़ा है, ठीक है। और जब एफ पे रखेंगे तो कहाँ बनेगी ये? और आगे शिफ्ट हो जाएगी, इसका मतलब क्या है? इनफाइनाइट पे बनेगी। एफ और पी के बीच में रखेंगे तो कहाँ बनेगी? Behind the mirror, virtual and erect बनेगी, ठीक है। तो अभी तक हमने टोटल केस पढ़े हैं सिक्स, टोटल केस हमने सिक्स पढ़े हैं, उनमें से फाइव केस में रियल एंड इन्वर्टेड बनेगी, एक केस में कैसी बनेगी? वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है। ये केस बहुत बार पूछा जाता है क्योंकि ये केस सबसे अलग है जिसमें वर्चुअल इरेक्ट, बाकी सभी में तो क्या बन रही है? रियल इन्वर्टेड। कैसे पूछेगा? Virtual erect in large image, virtual erect और इन लार्ज इमेज कौन सा मिरर बनाता है और कब बनाता है? तो virtual erect in large image कौन बनाता है? Concave mirror. और कब बनाएगा? जब कोई ऑब्जेक्ट एफ और पी के बीच में रखी होगी। तो ये सिक्स इमेज फॉर्मेशन है, आपको याद होनी चाहिए। अब नेक्स्ट जो हम इमेज फॉर्मेशन पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कॉन्वेक्स मिरर के लिए, ठीक है।